हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मेरा नाम है कवि शर्मा और आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। रीज़न, आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं जिनके पास में लाइक लैपटॉप नहीं होता और वो लोग चाहते हैं कि ऑटोमेशन हमें भी करना है, बट नॉर्मली पता ना होने के कारण कि करना कैसे है वो लोग रह जाते हैं, या फिर जिनके पास ऑलरेडी सिस्टम है बट हमेशा वो सिस्टम के पास अवेलेबल ना होने के कारण सिस्टम में काम नहीं कर पाते हैं। सो, उस कंडीशन में मैं आपको आज समझाने वाला हूं कि किस तरह आप फोन के थ्रू automation trading कर सकते हैं using next level bot plus trading view plus आपका डीमैट अकाउंट। तो तीनों चीजों को कैसे कंबाइन करके आपको ट्रेडिंग करनी है वो स्टेप बाय स्टेप इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट के अंदर मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। सबसे पहली बात करते हैं, जैसे कि आप लोग जानते होंगे जो लोग automation trading कर रहे हैं, हम लोग automation trading के लिए तीनों चीजों का यूज करते हैं। फर्स्ट लाइक फर्स्ट होगी ट्रेडिंग व्यू आईडी जो कि आपको दी जाती है। Second will be like next level bot जो कि हमारा ब्रिज काउंट होता है, जो कि नेक्स्ट लेवल बोर्ड आपको कनेक्ट करता है demat account plus trading view account के साथ में। थर्ड चीज, आपके डीमैट अकाउंट में एपीआई एक्टिवेट होनी चाहिए। तो अगर ये तीनों चीजें आपके पास अवेलेबल है देन आप इजीली automation trading कर सकते हैं अपने फोन के थ्रू ही। एंड इसके अंदर कोई भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें यूज नहीं करनी होती हैं, सिंपल चीजें ज्यादा बेस्ट रिजल्ट प्रोवाइड करती हैं। तो सबसे पहले आज की वीडियो में मैं आपको समझाता हूं कि ट्रेडिंग व्यू का सेटअप आप कैसे कंप्लीट करेंगे अपने फोन के अंदर। इसके लिए बहुत ही सिंपल स्टेप है। इसके लिए आपको ट्रेडिंग व्यू आईडी लेनी होती है, यूजर नेम एंड पासवर्ड आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक। उसके बाद में आपको नीचे अपने गूगल क्रोम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपका जो पेज ओपन होता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा ऊपर की तरफ आप देखेंगे इस पर्टिकुलर एरिया में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप क्लिक जैसे ही करेंगे तो आपको ऑप्शंस आएंगे लाइक सेटिंग के। आप जब सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको पासवर्ड अगर आपका कोई ऑलरेडी ट्रेडिंग व्यू का सेव है उसको प्लीज डिलीट कर दीजिएगा। नेक्स्ट विल बी आपको यहाँ पे जाके अपनी हिस्ट्री को डिलीट करना है ताकि जो ट्रेडिंग व्यू आप लॉगिन करेंगे वो आपका डिटेक्ट ना हो जाए कि आपने पहले भी ट्रायल यूज किया है। तो ये नॉर्मल स्टेप होता है अपने ट्रेडिंग व्यू को लॉगिन कराने के लिए। देन आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जाके यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू सर्च करनी है एंड ट्रेडिंग व्यू सर्च करने के बाद में बेसिकली इसको ओपन करना है। एंड पेज ओपन होने पर आपको पर्टिकुलर इस पेज पर क्लिक करके यहाँ पे ओपन कर लेना है। इसको करने के बाद में आपको ध्यान रखना है कि ऊपर जो थ्री डॉट्स यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, इन थ्री डॉट्स पे आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे डेस्कटॉप वर्जन ऑन कर देना है। डेस्कटॉप वर्जन ऑन होने के बाद आपको हमारी तरफ से यूजर नेम एंड पासवर्ड दिया जाता है। उसको लॉगिन करने के लिए आपको सबसे पहले ऊपर राइट साइड में ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस साइन इन के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। देन आपका ये पेज ओपन होगा और इस पेज के ऊपर आपको ध्यान रखना है नीचे की तरफ जो ये ईमेल लिखा हुआ है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में ध्यान रखिए आपको हम लोग यूजर नेम प्रोवाइड करते हैं और पासवर्ड प्रोवाइड करते हैं। तो यूजर नेम एंड पासवर्ड यहाँ पे फिल किया जाएगा और इसको रिमेंबर मी रखिएगा ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप दोबारा से ट्रेडिंग व्यू ओपन करें इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर आकर, देन आपका जो पीछे की ट्रेडिंग व्यू की आईडी है वो यहाँ पे ऑटो रिफिल हो जाए। तो यहाँ पे मैं डिटेल फिल कर लेता हूँ एंड यहाँ पे साइन इन के ऊपर क्लिक करके कंटिन्यू करते हैं। उसके बाद आपसे ये पासवर्ड सेव करने के लिए पूछेगा, आप इसका पासवर्ड सेव कर दीजिएगा।
अभी आप ध्यान से देखेंगे तो आपका यहाँ पे एक एरो में एक चीज़ दिखाई देगी। यहाँ पे जैसे ए से स्टार्टिंग है, आपकी में दूसरी चीज़ स्टार्ट हो सकती है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है बड़े आराम से। क्लिक करने के बाद में आपका एक पेज बगल में यहाँ पे राइट साइड से ओपन होगा और आप देख पाएंगे कि आपका जो ट्रेडिंग व्यू है थर्टी डे का ट्रायल एक्टिवेट करके दिया जा चुका है। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, बेसिकली यहाँ पे मैं जाने वाला हूँ चार्ट्स के ऊपर। तो मैंने चार्ट्स पे क्लिक किया एंड चार्ट पेज जो है हमारा कुछ ऐसा यहाँ पे ओपन होगा। अब असली चीज़ यहाँ पे गेम प्ले होता है कि यहाँ पे हमें सेटअप करना क्या है, किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं और क्या-क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि हमें जो ये राइट साइड में ये वॉच लिस्ट के नीचे लिखे हैं, इनकी कोई खास ज़रूरत नहीं है। तो हम इनको क्या करेंगे, एक एक करके यहाँ से इसको कट कर देंगे। यहाँ पे कट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करके हम इसको एकदम सबको हटा देंगे। एंड सब कुछ हटाने के बाद में हमारे पास एक ऑप्शन आता है, आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे वॉच लिस्ट का ऑप्शन आता है। मुझे क्या करना है, एक नई वॉच लिस्ट क्रिएट करनी है इंडियन stock market के लिए, लाइक निफ्टी फिफ्टी प्रोडक्ट्स के लिए। तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं या तो इंपोर्ट कर सकता हूँ लिस्ट अगर हमारे पास ऑलरेडी पीडीएफ फॉर्म है, या फिर मैं क्रिएट न्यू लिस्ट पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मुझसे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस पूछेगा। उन ऑप्शंस को फिल करने के बाद में मुझे यहाँ पे नाम डालना है कि मैं क्या चीज़ के लिए क्रिएट करना चाहता हूँ, लाइक वॉच लिस्ट क्रिएट करते हुए, एंड इसको यहाँ से मैं इसको सेव कर दूंगा। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी ये वॉच लिस्ट यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है अपने प्रोडक्ट्स। उसके लिए बहुत ही सिंपल स्टेप यूज किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लस साइन है, इस पे मैं क्लिक करूंगा और जो भी चीज़ ऐड करना चाहता हूँ अपनी स्क्रिप्ट को उसको कर सकता हूँ। यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं लाइक एस बी आई एन। तो सर्च करने पर आप देख सकते हैं स्टॉक्स के अंदर वो आ जाएगा। सेम बैंक निफ्टी या अदर चीज़ें आप करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे इजीली सर्च कर सकते हैं। मैंने स्टॉक पे इस पर क्लिक किया और करने के बाद यहाँ पे जाके इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट करने के बाद अब आप देखेंगे तो यहाँ पे ऊपर की तरफ आपका एस बी आई एन का चार्ट ओपन हो चुका है। तो यहाँ तक का जो स्टेप था वो हुआ कि किस तरह से हम ऐड कर सकते हैं अपने इसके अंदर चार्ट को, कि क्या चीज़ हम ओपन करना चाहते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ऐड करना चाहता हूँ, लाइक मुझे अभी यहाँ पे सेटिंग करनी है कि भाई कितने सेकंड या कितने टाइम फ्रेम पर मैं काम करना चाहता हूँ। आपको प्रीमियम अकाउंट दिया जाता है तो वन सेकंड तक का टाइम फ्रेम आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे भी ऐड कर लेता हूँ लाइक फाइव मिनट, फिफ्टीन मिनट, एंड ये ऐड करने के बाद में मैं इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। मैंने फाइव मिनट के चार्ट पे क्लिक किया और हमारा चार्ट ओपन हो चुका है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप जो होगा दोस्तों वो यहाँ पे आप देखिएगा, ये सेकंड जो एरिया है यहाँ पे हम अपने कैंडल्स को चेंज कर सकते हैं कि हम किस तरह की कैंडल यूज करना चाहते हैं। नॉर्मली हम यूज करते हैं पर्टिकुलर, तो इनको मैंने यहाँ पे चूज कर लिया है। उसके बाद बात आती है इंडिकेटर्स की। मान लीजिए आप हमारा इंडिकेटर बाय करते हैं, जैसे कि काफ़ी सारे होते हैं, आप देख सकते हैं इंडिकेटर स्टोर के ऊपर जाके। तो आपका जब इंडिकेटर दिया जाता है तो वो इंडिकेटर कहाँ पे आता है, यहाँ पे इंडिकेटर सेक्शन के अंदर जाएंगे और आपको यहाँ पे नीचे लास्ट में इधर की तरफ एक इनवाइट ओनली स्क्रिप्ट का ऑप्शन भी आता है, तो वहां से आप अपने उस पर्टिकुलर इंडिकेटर को ले सकते हैं। अभी की बात करें तो नॉर्मल मैं यहाँ पे एक वी वैप इंडिकेटर लगा देता हूँ आपको शो करने के लिए किस तरह से हम यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे वी वैप सर्च किया एंड सर्च करने पर मैं जैसे ही इसको क्लिक करता हूँ तो ये हमारे चार्ट पे प्लॉट हो जाता है। प्लॉट हो जाने के बाद आप यहाँ पे इस विंडो को यहाँ से बंद भी कर सकते हैं। तो अभी क्या है, अभी यहाँ पे हमारा वी वेब जो है इंडिकेटर वो प्लॉट हो चुका है। एंड सेम अगर किसी भी इंडिकेटर को आप हटाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, वहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में इसको डिलीट कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके हटाया जा सकता है। एंड इतना प्रोसेस होने के बाद एक बार हम नीचे की तरफ जाते हैं और नीचे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे आपको टाइमिंग का भी इशू दिखाई देगा कि आपको टाइमिंग करेक्ट नहीं दिखा रहा है। तो उसको करेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे टाइमिंग चेंज करनी होती है। तो नीचे सबसे आएंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम टाइमिंग विंडो ओपन करेंगे और जो हमारा होता है उसको यहाँ से हम बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। यहाँ पे हमने क्लिक किया तो हमारा टाइमिंग जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो चुका है। एंड एक और चीज़ होती है जो कि हमारा एक इंडिकेटर होता है जिसका नाम है कैंडल विद अलर्ट। मैक्सिमम जो नेक्स्ट लेवल बोर्ड के ट्रेडर्स हैं या फिर जो भी हैं लाइक जो नए हैं वो भी जानते होंगे कैंडल विद अलर्ट एक इंडिकेटर होता है जिसकी हेल्प से आप ट्रेडिंग व्यू का बहुत ही अच्छे से फायदा उठा सकते हैं। तो उस इंडिकेटर को यहाँ पे कैसे ऐड करना है, लाइक लैपटॉप में तो बहुत ईजी होता है, फोन के अंदर कैसे ऐड करना होता है वो समझिए। अभी आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको हमने कैंडल विद अलर्ट इंडिकेटर जब हम ट्रेडिंग व्यू देते हैं तब साथ में दिया है, तो आपको वो कोड कॉपी करके लाना है। कोड कॉपी आप इजीली करेंगे और आपको कोड कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे पाइन एडिटर है, यहाँ पे क्लिक करना है। नीचे की तरफ क्लिक करेंगे तो पाइन एडिटर में आपका सेगमेंट ओपन हो जाएगा। इसको हमें यहाँ पे पेस्ट करना है एंड पेस्ट करने के बाद इसको ऐड टू चार्ट यहाँ पे इसको कर देना है एंड आपका जो इंडिकेटर है कैंडल विद अलर्ट वो आपको यहाँ पे दिखना शो हो जाएगा। तो अभी बात करें इन दोनों के साथ में हमने काम किया। अब थर्ड स्टेप जो आना होता है वो समझिएगा कि अलर्ट कैसे क्रिएट करना है और अलर्ट के अंदर वेबहुक यूआरएल कैसे डाला जाता है, वो चीज़ ध्यान से समझिए। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा हमारे नेक्स्ट लेवल बोर्ड के साथ में। लॉगिन करने के बाद आगे का स्टेप जो है आपको बहुत ही ईजी लगेगा। यहाँ पे रिमेंबर मी पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे लॉगिन कंटिन्यू करते हैं। लॉगिन करने के बाद में आपका जो पेज है वो ओपन हो जाता है। पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ चाहिए होगी जो कि आपको कनेक्ट करना होता है ट्रेडिंग व्यू के साथ में हमारे नेक्स्ट लेवल बोर्ड से, वो है आपका वेबहुक यूआरएल। अब देखो ध्यान रखो, हमारा वेबहुक यूआरएल जो होगा जिससे हम ट्रेड कर पाएंगे वो होगा इंडियन मार्केट वेबहुक। इसको मैं यहाँ से कॉपी पे क्लिक करता हूँ। कॉपी पे क्लिक करने के बाद में हम दोबारा से चलते हैं अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट के ऊपर एंड ट्रेडिंग व्यू पे जाने के बाद में नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा हमें ट्रेड क्रिएट करनी है। तो ट्रेड क्रिएट करने के लिए हमें अलर्ट क्रिएट करना होगा। उसके लिए सिंपल सा स्टेप है, आप यहाँ पे देखेंगे अलर्ट सेगमेंट, ये वाला जो सेगमेंट है ये सेकंड वाला, यहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ आप देखिए ये यहाँ पे एक एरो है कनेक्ट के लिए, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आपके पास एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसके अंदर की आपसे पूछा जाएगा कि आप करना क्या चाहते हैं। मान लीजिए मैंने एसबीआई डिसाइड किया है कि भाई देखो मैं एसबीआई के अंदर ट्रेड करना चाहता हूँ एंड जैसे ही वो वी वैप के ऊपर जाए तो तुरंत मेरी बाय लग जाए और जैसे ही वी वैप के नीचे आए तो मेरी सेलिंग लग जाए। सिंपल सी चीज आती है। लाइक मैं फॉर एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ, आपको क्या करना है, आपको बेसिकली जो विंडो ओपन होगी लाइक अलर्ट क्रिएट करने के लिए वो सेम टू सेम होगी जैसे लैपटॉप पे करते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी इंडिकेटर यहाँ पे लगाएंगे, लाइक आपने अगर क्रेजी बुल लिया है या कोई भी इंडिकेटर आपने नेक्स्ट लेवल बोर्ड से परचेज किया है तो वो आपको यहाँ पे शो होने लगेगा। कंडीशन आपको कैसे क्रिएट करनी है, कंडीशन के अंदर आप डालेंगे तो यहाँ पे सेम टू सेम वैसे ही ऑप्शन आएंगे कि हमारा कैंडल विद अलर्ट जो इंडिकेटर है उसका जो ओपनिंग प्राइस है वो ओपनिंग प्राइस क्रॉसिंग अप जाए। मान लीजिए मैं बाय करना चाहता हूँ तो क्रॉसिंग अप चूज करूंगा, तो ये क्रॉसिंग अप जाए, किसके क्रॉसिंग अप जाए, मैं यहाँ पे वी वैप डालना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पे वी वैप चूज की। तो अब क्या हुआ, यहाँ तक की चीजें कंप्लीट हुई, कंडीशन हमने क्रिएट कर ली। ऑप्शन के अंदर जैसा कि आप लोग जानते होंगे ओनली वंस का मतलब एक ही बार होगा, उसके बाद ट्रेड बंद हो जाएगी। Second will be like once per bar, कि जब भी कंडीशन लाइक वी वैप के ऊपर जैसी ट्रेड हो तुरंत ट्रेड हो जाएगी। वंस पर बार क्लोज चूज करेंगे तो एक कैंडल कंप्लीट होने के बाद ट्रेड होगी। तो मैं तो चाहता हूं कि वंस पर बार क्लोज हो, कि एक कैंडल पूरी बन जाए, देन उसके बाद मेरी अगली ट्रेड उस पर चालू हो। देन उसके बाद आप ध्यान रखो यहाँ पे टाइमिंग में आपको कोई भी छेड़ नहीं करनी है। आपको ध्यान रखने वाली बात यह आती है कि आपको अपने ट्रेडिंग व्यू को जो लिंक करना है नेक्स्ट लेवल बोर्ड से, वो है असली चीज वेबहुक यूआरएल। आपको जब यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपसे यहाँ पे एक वेबहुक यूआरएल पूछेगा। ध्यान रखो आपको केवल एक बार डालना है, अगली बार से ये ऑलरेडी आपका सेव हो जाएगा यहाँ पे, ठीक। देन यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं अपना वेबहुक यूआरएल जो मैं कॉपी करके लाया था उसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप आता है कि मैं क्या करना चाहता हूँ। मैं अलर्ट का नाम डालना चाहता हूँ कि भाई मैं बाय का कोड है तो मैं बाय डालना चाहता हूँ यहाँ पे। एंड जो असली गेम स्टार्ट होगा वो होगा मैसेज बॉक्स के अंदर। हम यहाँ पे मैसेज बॉक्स में अगर कोड डालते हैं कि भाई एसबीआई में बाय करना चाहते हैं थाउजेंड शेयर, तो थाउजेंड शेयर यहाँ पे बाय हो जाएंगे। पूरा स्टेप मैंने यहाँ पे बता दिया है। अब मान लीजिए मुझे कोड क्रिएट करना है तो वो कैसे करना है वो भी समझ लीजिए। उसके लिए मुझे वापस जाना पड़ेगा अपने नेक्स्ट लेवल बोर्ड के ऊपर। मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे देखूंगा कि कहाँ पे मुझे कोड क्रिएट करना है। यहाँ पे क्रिएट करने के लिए आप देखेंगे तो यहाँ पे एक सिंटैक्स ऑप्शन आता है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद मान लीजिए मैं UPSTOX में काम करता हूँ, जैसे कि मैं UPSTOX की एपीआई यूज करता हूँ तो UPSTOX में काम करूंगा। तो मैंने क्या किया, मैंने UPSTOX पे क्लिक किया, ये मेरा ऑप्शन ओपन हुआ। मैंने UPSTOX पे क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप वो नीचे आपसे पूछेगा कि आप क्या करना चाहते हैं। मुझे सिंपल ऑर्डर रिक्वायर्ड है तो मैं सिंपल ऑर्डर पे यहाँ पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप ये मुझसे पूछेगा कि आप करना क्या चाहते हैं, किस सिंबल पे काम करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे, यहाँ पे डाला एस बी आई एन, यहाँ पे सर्चिंग लिस्ट में आ जाएगा, इसको मैं चूज कर लेता हूँ। नेक्स्ट स्टेप आपको पता होगा जैसे हमारा होता है कि हम किस एक्सचेंज में काम करना चाहते हैं। अगर हम एनएसई में कर रहे हैं तो हम एनएसई चूज करेंगे। क्वांटिटी मान लीजिए मैं थाउजेंड शेयर की क्वांटिटी में काम करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे थाउजेंड क्वांटिटी फिल करूंगा। सेम अगर बाय का कोड क्रिएट कर रहा हूँ तो बाय पे क्लिक करूंगा, सेल का कोड क्रिएट कर रहा हूँ तो सेल पे करूंगा, कंडीशन डिपेंड करती है। उसके बाद ऑर्डर टाइप जो है, मान लीजिए मैं मार्केट ऑर्डर चाहता हूँ तो मैंने मार्केट पे चूज किया। इंट्राडे में काम करना चाहता हूँ तो इंट्राडे प्रोडक्ट चूज किया। जनरेट कोड, हमारा कोडिंग कंप्लीट हुई। केवल इतना ही होता है, इतनी ही कोडिंग होती है automation trading के लिए। लोग डरते हैं पता नहीं क्या कोडिंग होगी, दैट्स इट। उसके बाद बात करते हैं जनरेट कोड के बाद कॉपी कोड क्लिक किया। ये सब हो जाने के बाद अब हम चलते हैं दोबारा अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट के ऊपर और सिंपल सा स्टेप फॉलो करते हैं। ये जो मैसेज बॉक्स में पूरा का पूरा मैसेज लिखा है ना, इसको तो हम कर देते हैं डिलीट और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं हमारा जो बाय का कोड था उसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं।
पेस्ट करने के बाद इसको हम क्रिएट कर देंगे तो हमारा जो कोड है वो क्रिएट हो चुका है। अब हम इसको चेक कैसे करेंगे, हम चेक करने के लिए जाएंगे यहाँ पे राइट साइड में सेगमेंट है जो इसके ऊपर, यहाँ पे ऊपर सबसे ऊपर आप देखोगे यहाँ पे अलर्ट सेगमेंट आता है। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा अलर्ट सेगमेंट ओपन हो जाएगा और आप देख पाएंगे कि आपका जो बाय का कोड है वो ऑलरेडी यहाँ पे रनिंग कंडीशन में वर्क कर रहा है। एंड इसी तरीके से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं, आप इसको पॉज भी कर सकते हैं, लाइक सेटिंग ओपन करके अपनी कोई सेटिंग चेंज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। ठीक है, बेसिकली मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ तो डिलीट करने के लिए मुझे यहाँ पे जो लाइक ये ऑप्शन है इसको दबा सकते हैं या फिर पॉज करना चाहते हैं तो इससे रोक सकते हैं। तो डिलीट कर देते हैं इसको। यहाँ पे डिलीट करने के बाद आपका, आप अपने फ़ोन से ही ये चीज़ मैनेज कर सकते हो। अगर आपने लैपटॉप में भी अपना अलर्ट क्रिएट किया है तो आप एक जगह पे दोनों आईडी लॉगिन करके काम चला सकते हो। सेम चीज़ आती है, आई थिंक ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है ट्रेडिंग व्यू को फ़ोन में यूज़ करना। और ये पहला स्टेप था हमारी इस पर्टिकुलर सीरीज़ के अंदर। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे आप नेक्स्ट लेवल बोर्ड के साथ अपनी एपीआई को कनेक्ट कर सकते हो। ठीक है, एंड एपीआई कनेक्ट करने के बाद एपीआई एक्टिवेट कैसे की जाती है, क्योंकि जो ट्रेडिंग व्यू वाला पोर्शन था वो आई थिंक सब कुछ आप समझ चुके होंगे। और ध्यान रखो, सब कुछ करने के बाद फ़ोन में सब कुछ सेव करने के बाद ना आपको एक चीज़ करनी होती है, यहाँ पे आपको इसको सेव ज़रूर करना होता है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना ये अननेम्ड, तो यहाँ पे जाके इसको सेव ज़रूर कर दीजिएगा, अदरवाइज सब कुछ चला जाता है तो बहुत बुरा लगता है। अब क्या है, अब अगर मैं ट्रेडिंग व्यू को बंद कर दूंगा और दोबारा ओपन भी करूंगा तो यहीं से ही जहां तक मैंने काम किया हुआ है वहां तक पूरी सेटिंग सेव रहेगी और मैं इसको मंथली एक मंथ के लिए पूरा आराम से यूज कर पाऊंगा। तो ये सारा का सारा स्टेप ट्रेडिंग व्यू का किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और सीखेंगे कि कैसे नेक्स्ट लेवल बोर्ड को फोन के अंदर मैनेज किया जाता है और कोडिंग कैसे क्रिएट की जाती है और कैसे एपीआई कनेक्ट की जाती है, एक्टिवेट की जाती है। देन उससे अगली वीडियो में हम लाइव ट्रेड करके देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग automation trading से फोन के अंदर ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो आशा करता हूं मेरे द्वारा बताई हुई इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी अगर कोई automation trading करना चाहता है फोन के अंदर। ओके, प्लीज कमेंट जरूर करना, अगर कोई भी क्वेश्चन हो मैं जवाब जरूर दूंगा। वीडियो को लाइक करना ताकि मुझे पता लगे कि मैंने जो बताया कि आप लोगों को समझ में आया या फिर नहीं आया। तो इसी के साथ वीडियो बंद करता हूँ।